नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक शर्मा अपने इस YouTube channel PPC learning में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा इस वीडियो का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है process of software testing. बिल्कुल थ्योरिकल टॉपिक है, चलिए शुरू करते हैं। Software quality is the major driving force behind testing. अब देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, जब भी कोई भी सॉफ्टवेयर डेवलपर सॉफ्टवेयर को डेवलप कर रहा होता है तो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, कस्टमर सेटिस्फैक्शन, यानी कि सॉफ्टवेयर क्वालिटी की। आप जो भी सॉफ्टवेयर बनाए वो क्वालिटीएबल हो, बहुत अच्छा हो, अच्छे से सारे के सारे काम परफॉर्म करे, जो भी कस्टमर की उससे आशाएं हों, यानी जिन जिस काम के लिए किसी भी पर्सन ने वो सॉफ्टवेयर बनवाया हो वो उनको अच्छी तरह से कंप्लीट करे, तो वो हम बोल सकते हैं software quality is the major driving force behind testing. Software testing has also emerged as a complete process in software engineering. अब देखिए क्या होता है, आपने एक टॉपिक पढ़ा है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल, जिस पे मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई है और बिल्कुल सिंपल एग्जांपल से आप सभी को उस टॉपिक को समझाया है। उसमें क्या मैंने बताया था कि वहाँ पे जब हम कोडिंग फेज होता है, जो एच डी एल सी का कोडिंग फेज होता है, उसके बाद एक फेज आता है टेस्टिंग। तो एक बिल्कुल जनरल सी बात है, testing is not just a phase of H D L C. उसमें हमने पढ़ा था कि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का एक फेज होता है टेस्टिंग। बहुत इंपॉर्टेंट फेज है कि जब भी हम किसी सॉफ्टवेयर की कोडिंग करते हैं, उसको कंप्लीट इंप्लीमेंट कर देते हैं, तो उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं कि वो अच्छी तरह से काम कर रहा है या नहीं। तो अगर हम इसको यहाँ पे बोलें कि टेस्टिंग सिर्फ एक फेज ही नहीं है, बल्कि क्या होता है, rather software testing is a process which run parallel to H D L C, कि ये जो प्रत्येक फेज है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का, उसके प्रत्येक के प्रत्येक फेज में, यानी हर फेज में टेस्टिंग होती है। इसका क्या मतलब है, हमें प्रत्येक फेज में टेस्टिंग करने की क्या आवश्यकता है। देखिए, जितनी जल्दी आप टेस्ट करोगे, यानी जितनी जल्दी आप एरर को ढूंढोगे, मान लीजिए आपके पहले या दूसरे फेज में ही कोई एरर आ गया और आपने वहां पे उसको टेस्ट नहीं किया, और सॉफ्टवेयर के बनने के बाद आप उसको टेस्ट कर रहे हैं और आपको मिलता है कि हाँ यहाँ पे कोई एरर था, और आप देख रहे हैं कि ये एरर पहले या दूसरे फेज में है, तो अब जब आप उसको सारा का सारा सॉफ्टवेयर बनने के बाद या जब सॉफ्टवेयर अपनी फाइनल स्टेज में होगा, आप जब उसको रिमूव करना चाहोगे तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा खर्चा आएगा। अगर आप उस एरर को शुरू में ही पकड़ लेते हैं और शुरू में ही उसको फिक्स कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं, तो आपका खर्चा कम आएगा। तो इसलिए हम बोलते हैं कि हमें प्रत्येक फेज में जब भी हम सॉफ्टवेयर बना रहे होते हैं तो हमें प्रत्येक फेज में टेस्टिंग करनी चाहिए। इस डायग्राम से आप अच्छे से समझ जाएंगे इस टॉपिक को। Software testing starts as soon as requirement are specified. Software testing यानी जो टेस्टिंग है सॉफ्टवेयर की वो तभी स्टार्ट हो जाती है जब हम रिक्वायरमेंट्स को स्पेसिफाई कर देते हैं। देखिए बिल्कुल सिंपल सा डायग्राम है। यहाँ पे क्या मतलब है कि जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल है उसके प्रत्येक फेज में हमें टेस्टिंग करनी चाहिए। जितनी जल्दी आप किसी एरर को रिमूव करोगे वो उतनी ही आसानी से आप रिमूव कर सकोगे।
Software testing process must be planned, specified, designed, implemented and quantified. Most important बात है, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात है और बिल्कुल सिंपल सी बात है। Testing is dual purpose process as it is used to detect bugs as well as to establish confidence in quality of software. Most important बात है और बिल्कुल सिंपल बात है कि जो टेस्टिंग है वो एक ड्यूअल पर्पज प्रोसेस है। टेस्टिंग का क्या मतलब है कि हम बग्स को ढूंढ सके और उन बग्स को रिमूव कर सके, और इससे क्या फ़ायदा होता है कि हम एक सॉफ्टवेयर की क्वालिटी मेंटेन कर रहे हैं कि हाँ हमें पता होता है जो सॉफ्टवेयर डेवलपर होता है उसको ये कॉन्फिडेंस होता है कि मैंने एक अच्छा सॉफ्टवेयर बनाया है, मैंने उसको प्रत्येक फेज में टेस्ट किया है, उसमें कोई कमी नहीं है। An organization to ensure better quality software must adopt a testing process and consider the following points. वो पॉइंट कौन कौन से हैं? Testing process should be organized such that there is enough time for important and critical features of software. कि जब भी कोई भी सॉफ्टवेयर डेवलपर है या जब भी कोई टेस्टिंग टीम है, जब वो सॉफ्टवेयर को टेस्ट कर रही होती है तो वहाँ पे कंपलसरी क्या चीज़ होती है कि जो उसके क्रिटिकल फीचर्स हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उस सॉफ्टवेयर में, जो जो भी इंपॉर्टेंट है उस पर ज़्यादा टाइम दिया जाए कि हाँ वो सही है या नहीं, उसकी टेस्टिंग पे ज़्यादा टाइम दिया जाए। Testing technique should be adopted such that these techniques detect maximum bugs. हमें ऐसी टेक्निक्स का उपयोग करना चाहिए टेस्टिंग करते समय कि जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा बग्स को हम डिटेक्ट कर सकें। हमें यानी हर एक तरीके से ढूंढना चाहिए कि किस तरह से इसमें बग आ सकता है और हम उसको कैसे रिमूव कर सकते हैं। The testing process should be driven by quantified quality goals. The process can be monitored and measured. Testing procedures and steps must be defined and documented. बिल्कुल सिंपल पॉइंट है। There must be scope for continuous process improvement. अब जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर बना रहे होते हैं तो हम उसमें हमें ऐसा सॉफ्टवेयर बनाना चाहिए कि वो फ्यूचर में हम उसमें कुछ चेंज कर सके, उसमें इंप्रूवमेंट हो सके। तो ये हमारा टॉपिक यहाँ पे ख़त्म होता है, process of software testing. अगर आपको अच्छा लगा हो टॉपिक तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, और अगर आप कहीं पर भी चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो को पॉज कर कर कहीं पर भी आप इनको अपने नोट्स के तौर पे अपनी नोटबुक में नोट कर सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में।